Hello and welcome to the chemistry class once again. आज हम पढ़ेंगे एमिनो एसिड के ZWITTERION के ऊपर किस पीएच पर कौन सा आवेश होता है और हम उसकी गणना किस तरह से कर सकते हैं, उसका कैलकुलेशन किस प्रकार से कर सकते हैं अलग-अलग पीएच पर। हमें ये मालूम है कि जो एमिनो एसिड हैं वो न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स हैं। अगर हम इस प्रकार से उसका, उसको लिखते हैं उसका फॉर्मूला, हमें ये भी मालूम है कि एमिनो एसिड के न्यूट्रल मॉलिक्यूल में एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप है और एक एमिनो ग्रुप है। हम ये भी जानते हैं कि जो एमिनो ग्रुप है उसके नाइट्रोजन पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं और साथ ही जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है उस पर, अ, वो अपना प्रोटॉन, अ, दे सकता है, इसलिए वो एसिडिक ग्रुप कहलाता है। साथ ही हमें ये मालूम है कि जो एसिडिक ग्रुप होते हैं और एमिनो ग्रुप, अ, ये जो कि बेसिक ग्रुप है और ये एसिडिक ग्रुप है, ये आपस में रिएक्ट करते हैं। और इसके साथ ही जब एमिनो एसिड किसी, अ, अलग-अलग पीएच के सॉल्यूशन में रखा जाता है या उसका, अ, डिसॉल्व किया जाता है तो एमिनो एसिड के जो ये एसिडिक और बेसिक ग्रुप्स, अ, हैं, ये बेसिक और एमिनो ग्रुप्स, अ, एसिडिक ग्रुप्स हैं, वो सॉल्यूशन के साथ भी रिएक्ट करते हैं। साथ ही हमें ये भी मालूम है कि जो, अ, एमिनो एसिड का जो न्यूट्रल फॉर्म होता है, जो कि इस तरह से फॉर्मूला लिखा गया है, इसमें जो फंक्शनल ग्रुप्स हैं, क्रियात्मक समूह एमिनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक एसिड का प्रोटॉन, ये आपस में इंटरैक्ट करते हैं, आपस में रिएक्ट करते हैं और इस प्रकार से ZWITTERION बनाते हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन का जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है एमिनो ग्रुप का, वह कार्बोक्सिलिक एसिड के हाइड्रोजन को या प्रोटॉन को आ-, अपने आकर्षित कर लेता है, उससे बॉन्ड बनाता है और एन एच थ्री प्लस जो कि एक कॉन्जुगेट, अ, अम्ल है उसमें वो परिवर्तित हो जाता है और C O O H group C O O minus में परिवर्तित हो जाता है। हम देख सकते हैं कि ये जो फॉर्मूला है, अ, एमिनो एसिड का, इसमें दो प्रकार के आयन्स हैं, एक प्लस आयन है और एक माइनस आयन है, इसीलिए इसको डाइपोलर आयन कहा जाता है। इसका दूसरा नाम है ZWITTERION। ज़्विटर शब्द जो है वो, अ, जर्मन भाषा से लिया गया है और उसका अर्थ है डबल। डबल इसलिए क्योंकि इसमें दो चार्जेस हैं। कुल जो चार्ज, नेट चार्ज इस, अ, मॉलिक्यूल के ऊपर है, ZWITTERION के ऊपर है, वो ज़ीरो है, क्योंकि प्लस वन और माइनस वन दोनों मिलकर ज़ीरो होते हैं। अ, किसी भी स्थिति में एमिनो एसिड का मॉलिक्यूल जब, अ, अ, किसी भी विलयन में, अ, घुला हुआ हो, डिसॉल्व किया हुआ हो, तो उसमें जो विलयन का जो पीएच होता है उससे, अ, ये जो आयनिक संरचना है और इसके ऊपर जो चार्जेस हैं, माइनस चार्ज और प्लस चार्ज, अ, उनकी, अ, वो, अ, इंटरैक्ट करते हैं उसके साथ, सॉल्यूशन के साथ, और उसमें परिवर्तन भिन्न भिन्न पीएच में आता है। आज के इस लेक्चर में हम ये देखते हैं कि विभिन्न प्रकार के पीएच में, अ, जो एमिनो एसिड है उसके ऊपर कौन सा चार्ज होता है और क्यों।
इससे पहले कि हम चार्जेस को कैलकुलेट करें, आइए जान लेते हैं कुछ बेसिक बातें, या बेहतर कह सकते हैं कि हम रिवाइज़ कर लें जो हमें पहले से मालूम है, वो ये कि एसिड्स को हम जब हम इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे तो एसिड को हम के कई डेफिनेशन होते हैं, लेकिन उसमें से जो डेफिनेशन है कि एसिड प्रोटॉन डोनेट कर सकता है, उस डेफिनेशन को अपने ध्यान में रखेंगे। उसी प्रकार के से जो बेसेस होते हैं वो प्रोटॉन्स को एक्सेप्ट या प्रोटॉन को ग्रहण करते हैं, प्रोटॉन ग्राही जो होते हैं वो बेस हैं, इस बात को ध्यान में रखेंगे। और हम ये जानेंगे कि जो पीएच है, हमें मालूम है जो पीएच है वो proton concentration, hydrogen ion concentration जो विलयन में होता है उससे रिलेटेड होता है। हमें ये मालूम है कि जब पीएच का मान बहुत कम होता है तो प्रोटॉन का जो कंसंट्रेशन होता है वो बहुत हाई होता है, यानी विलयन एसिडिक होता है। और पीएच का मान जब कम होता है तो उसका मतलब प्रोटॉन का कंसंट्रेशन सॉल्यूशन में कम है और वो सॉल्यूशन बेसिक है। आ, हमें ये भी मालूम है कि जब कोई मॉलिक्यूल एच ए, अगर हम उसको एसिड मानते हैं, एच ए प्रोटॉन दाता, तो उसका जब आयोनाइजेशन होता है, अगर ये एच ए मॉलिक्यूल आयोनाइजेबल है, आयनीकरण इसका हो सकता है और ये एसिड है, तो यह एक प्रोटॉन देगा और एच प्लस और ए माइनस में आयोनाइज हो जाएगा। और इसका जो डिसोसिएशन कांस्टेंट है उसको के ए के द्वारा निकाला जाता है, लिखा जाता है, प्रदर्शित किया जाता है, और ये उसका रिलेशन है डिसोसिएशन कांस्टेंट का आयंस की सांद्रता के साथ। हमें ये भी मालूम है कि पी के ए जो होता है वो minus log of K A होता है। जो के ए का वैल्यू है उसका माइनस लॉग अगर लेते हैं तो उस वैल्यू को हम पी के ए कहते हैं। आप ये पूछ सकते हैं कि हमें पी के वैल्यू की क्या ज़रूरत है, हम के ए से क्यों नहीं काम लेते। वो इसलिए क्योंकि हम अब जब कैलकुलेशन करेंगे, इस वीडियो में हम आगे देखेंगे, तो उसमें जो कैलकुलेशन करेंगे ZWITTERION के चार्ज के बारे में, चार्ज की गणना जब करेंगे, यानी एमिनो एसिड के मॉलिक्यूल्स के ऊपर जब चार्ज की गणना करेंगे तो हमें पी के ए और K A values, P, P H values की आवश्यकता होगी। तो इसीलिए हमें, हमने पी के ए और पी एच वैल्यूज़ को ध्यान में रखा है। जो जिस प्रकार का जिस प्रकार का एमिनो एसिड है और उसका किस प्रकार का पी के ए वैल्यू है। देखिए एमिनो एसिड में एन एच टू ग्रुप है, लेकिन ये एक बेसिक ग्रुप है। हमें पी के ए वैल्यूज से काम करना है, तो इसलिए ये एक बेस है और इसको हमें एसिड के रूप में यानी एन एच थ्री और प्लस, तो ये एसिडिक रूप में परिवर्तित हो जाएगा एमिनो एसिड का एमिनो ग्रुप, और हम उसका पी के ए वैल्यू फिर हम अध्ययन कर सकते हैं। इसी प्रकार से एमिनो एसिड में सी ओ ओ एच ग्रुप भी होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है, उसका भी हम पी के ए वैल्यू यूज़ कर सकते हैं। और उस इन दोनों को यूज़ करते हुए हम विभिन्न प्रकार के पीएच में एमिनो एसिड के ऊपर किस प्रकार का आवेश होगा उसकी गणना हम कर सकते हैं। हम जो ये पी के वैल्यू से ये पता कर सकते हैं कि किस प्रकार के पीएच में, पीएच यानी विलयन के पीएच में एमिनो एसिड क्या प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा या फिर ये प्रोटॉन डोनेट करेगा सॉल्यूशन को। इन सब बातों को हम आगे आगे देखते चले जाते हैं, लेकिन उससे पहले जो है हम देखते हैं कि और आगे रिलेशंस पीएच और पी के बीच में क्या है। हम जानते हैं कि लो पीएच सॉल्यूशन जो है वो एसिडिक है, जैसे हमने आपको बताया था, और इसका अर्थ ये भी होता है कि विलयन में बहुत सारे हाइड्रोजन आयंस या प्रोटॉन्स हैं जो कि विलयन किसी भी मॉलिक्यूल को डोनेट करने की स्थिति में होता है। उसी प्रकार से हाई पीएच का मान जो होता है वो इसका मतलब सॉल्यूशन बेसिक है और अमीनो एसिड का वो जो अमीनो एसिड के मॉलिक्यूल से प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकता है सॉल्यूशन इस हालत में जबकि पीएच उसका हाई है। तो आ, इसके हाँ लिए हम एक चीज़ और बता दें आपको कि यहाँ जो पीएच का मान है वो सॉल्यूशन के लिए हम डिनोट कर रहे हैं उसको, और जो पीके का मान है वो अमीनो एसिड के लिए हम उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। एक और चीज़ बता दें कि जैसे इन दोनों में जिसकी भी वैल्यू हाई है, यानी पीएच और पीके में से जिसकी वैल्यू हाई है उसकी चलेगी। जैसे कि हम आमतौर पे देखते हैं अपनी ज़िंदगी में कि जिसके पास ताकत ज़्यादा होती है उसी की चलती है, तो उसी प्रकार से यहाँ जिसकी इन दोनों में से जिसकी वैल्यू ज़्यादा होगी उसकी चलेगी, उसकी चलेगी इन the sense कि वो प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा, प्रोटॉन पाएगा। यानी अगर पीएच की वैल्यू ज़्यादा है पीके ए की तुलना में तो वो सॉल्यूशन बेसिक होगा, और जो पीएच यानी सॉल्यूशन है वह अमीनो एसिड से के मॉलिक्यूल से प्रोटॉन को ग्रहण करेगा। ठीक इसी प्रकार से यदि पीके ए का मान अधिक है पीएच की तुलना में और पीएच का मान कम है, उसका मतलब पीएच एसिडिक है, सॉल्यूशन एसिडिक है, तो ऐसी स्थिति में पीके वैल्यू क्योंकि अमीनो एसिड का है इसीलिए अमीनो एसिड का मॉलिक्यूल प्रोटॉन को ग्रहण करेगा सॉल्यूशन से। यानी इस वक्त जब पीके का मान ज़्यादा है तो वो प्रोटोनेट हो जाएगा अमीनो एसिड, और जब पी पीएच का मान ज़्यादा है तो अमीनो एसिड डी प्रोटोनेट हो जाएगा, यानी प्रोटॉन खो देगा। इसके अलावा यदि पीएच और पीके का मान लगभग एक जैसा है, उस उस रीजन को, उस क्षेत्र को बफर जोन के नाम से पुकारा जाता है। और जब पीके और पीएच का मान एक, एक जैसा होता है, बराबर होता है, तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि आधे मॉलिक्यूल्स जो अमीनो एसिड के हैं वो प्रोटॉन को ग्रहण करेंगे और दूसरे आधे मॉलिक्यूल्स जो हैं वो प्रोटॉन को सॉल्यूशन को डोनेट कर देंगे। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए आइए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, इससे पहले कि हम अमीनो एसिड के बारे के बारे में हम अध्ययन करें, उसका एग्जाम्पल पढ़ें और उसको समझें, ये ज़रूरी है कि हम अमीनो एसिड में उपस्थित दो जो समूह हैं, एक तो सी ओ ओ एच ग्रुप और दूसरा समूह है एन एच टू ग्रुप, इनके बारे में अगर हम अलग-अलग पृथक पृथक मॉलिक्यूल्स में उसको सेपरेट मॉलिक्यूल्स में अगर हम उसका अध्ययन कर लेते हैं तो आगे की अध्ययन हमारे लिए आसान होगी। तो पहला एग्जाम्पल हमने लिया है एसिटिक एसिड का। एसिटिक एसिड में आप देख सकते हैं कि सी ओ ओ एच ग्रुप है। ये जो आ, सीधी जो लाइन है वो सी एच थ्री को डिनोट करती है या उसको आ, प्रदर्शित कर रही है। एसिटिक एसिड का जब आयोनाइजेशन होगा तो ये सी ओ ओ एच ग्रुप में से एक प्रोटॉन निकलेगा, सी ओ ओ माइनस यानी एक माइनस चार्ज इस ग्रुप के ऊपर आ, आ जाएगा। तो ये दो आयंस बनेंगे, प्रोटॉन और कार्बोक्सिलेट आयन।
हम ये मालूम हमें ये मालूम है कि पी के वैल्यू जो है जो कार्बोक्सिलिक एसिड या एसिड ग्रुप का जो पी के वैल्यू है उसका मान है 4.8। इस बात को ध्यान में रखते हुए हम एसिटिक एसिड के मॉलिक्यूल जिसका पीके का मान 4.8 है, उस एसिटिक एसिड के मॉलिक्यूल का विभिन्न प्रकार के पीएच के सॉल्यूशन में अध्ययन करेंगे। एक वैल्यू लेंगे जो पीएच के पीएच का मान जो पीकेए वैल्यू से उसका कम हो। एक मान लेंगे कि पीए की पीकेए के मान के बराबर पीएच का मान सॉल्यूशन का हो, और तीसरा मान लेंगे जब पीकेए का मान सॉल्यूशन के पीएच से कम हो, यानी पीएच एक इससे ज़्यादा, एक इसके बराबर और इससे पीएच कम। ये तीन कंडीशंस लेकर हम इस चीज़ का अध्ययन करते हैं। आइए देखते हैं कि सबसे पहले पीएच टू अगर हम लेते हैं, यानी सॉल्यूशन का पीएच अगर टू है तो स्थिति क्या होगी। सॉल्यूशन का पीएच टू है यानी एसिडिक सॉल्यूशन है, और इस स्थिति में पीएच का जो मान है पीकेए से ज़्यादा है, क्योंकि पीएच है टू और पीकेए है फोर पॉइंट एट। तो किसकी, जिसकी वैल्यू ज़्यादा होती है वह प्रोटॉन ग्रहण करता है, उसकी चलती है। ये अगर मान लें तो हम ये देखेंगे कि उसका मतलब जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो कार्बोक्सिलेट आयन में ना होकर प्रोटॉन को ग्रहण करके कार्बोक्सिलिक एसिड के रूप में विलयन में रहेगा, क्योंकि वो विलयन से प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा। उसका मतलब ये जो इक्विलिब्रियम है ये बैकवर्ड दिशा यानी उल्टी दिशा की ओर आएगी, यानी आयनाइजेशन नहीं होगा और अधिकतर मॉलिक्यूल जो है वो सी ओ ओ एच के रूप में रहेंगे और ये सी ओ ओ माइनस नहीं बनेगा, लगभग नहीं बनेगा। उसका मतलब ये जो मॉलिक्यूल है अमीनो एसिड का, उसके ऊपर जो कुल चार्ज है सी ओ ओ एच के रूप में जो वो रह रहा है विलयन में, यानी उसका जो आयोनाइजेशन नहीं हो रहा है, यानी वो प्रोटॉन को ग्रहण कर रहा है, प्रोटॉन दाता के रूप में कार्य नहीं कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में इस मॉलिक्यूल का जो टोटल चार्ज है वो ज़ीरो, ये जेड लिखा हुआ है, ये ज़ीरो। तो हम देख सकते हैं कि पी एच टू पे एसिटिक एसिड का टोटल चार्ज है ज़ीरो। अब देखते हैं कि एक ऐसा पीएच जिसमें पीके का वैल्यू और पीके पीएच का वैल्यू जो विलयन का है वो एक समान हो तो क्या होता है। देखिए एट पीएच 4.8 50% जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो प्रोटोनेटेड होंगे और 50% डीप्रोटोनेटेड होंगे, जो इससे पहले हमने आपको बताया है इसके पहले वाली स्लाइड में। तो जो प्रोटोनेटेड मॉलिक्यूल होगा वो तो सी ओ ओ एच रूप होता है, और डी प्रोटोनेटेड यानी जिसने प्रोटॉन खो दिया और विलयन को प्रोटॉन दे दिया वो सी ओ ओ माइनस होता है। उसका मतलब है आधे मॉलिक्यूल्स के ऊपर चार्ज होगा ज़ीरो, क्योंकि सी ओ एच के ऊपर कोई चार्ज नहीं है, और आधे मॉलिक्यूल के ऊपर C O O minus carboxylate ion का चार्ज है माइनस वन, तो उसके ऊपर माइनस वन चार्ज होगा। अगर हम एवरेज आउट करें, इसका जो अगर एवरेज निकालते हैं तो ज़ीरो और माइनस वन को आपस में जोड़ते हैं और उसको दो से डिवाइड करते हैं और हमें मिलेगा माइनस हाफ। उसका मतलब जब पीएच का मान पीके के मान के बराबर है तो जो चार्ज होता है, टोटल चार्ज जो मॉलिक्यूल के ऊपर होगा वो अमीनो एसिड के ऊपर होगा, वो माइनस हाफ होगा। और हम ये भी देख सकते हैं कि हमने पीएच का मान टू से लेके 4.8 में बढ़ाया है, यानी पीएच को हमने बढ़ाया है और क्यू का मान उसके साथ घटा है, क्योंकि पहले क्यू ज़ीरो था, अब वो माइनस हाफ हो गया है और क्यू यानी टोटल चार्ज जो आवेश, नेट आवेश है, उसका मान घटा है। अब हम देखते हैं तीसरा वैल्यू जो कि पी एच एट है। अब पी एच एट जो है वो पी के ए का जो मान है 4.8 उससे काफ़ी अधिक है। तो ये तीसरी कंडीशन है जब पी एच का मान पी के ए के वैल्यू से ज़्यादा है। अब जिसकी वैल्यू ज़्यादा है उसकी चलेगी, यानी वह प्रोटॉन ग्रहण करेगा। उसका मतलब अगर पीएच सॉल्यूशन का ज़्यादा है तो solution will accept proton. Solution जो है वह प्रोटॉन को अमीनो एसिड के मॉलिक्यूल से ग्रहण कर लेगा, यानी यहाँ पर अमीनो एसिड का डीप्रोटोनेशन होगा और प्रोटॉन अमीनो एसिड एक प्रोटॉन प्रोटॉन दाता के रूप में कार्य करेगा। अगर अमीनो एसिड ने प्रोटॉन दाता के रूप में कार्य किया तो इक्विलिब्रियम इस प्रकार से होगा, यानी अधिक से अधिक मॉलिक्यूल जो है सी ओ ओ माइनस के रूप में अवस्थित होंगे सॉल्यूशन के अंदर। और अगर ऐसा होता है तो फिर हम देखते हैं कि इसके ऊपर चार्ज है माइनस वन, यानी जब पी एच एट है तो नेट चार्ज, कुल चार्ज जो होगा कार्बोक्स अमीनो एसिड के मॉलिक्यूल के ऊपर वो होगा माइनस वन। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जैसे जैसे हम पीएच इंक्रीज करते जा रहे हैं वैसे वैसे क्यू का मान नेगेटिव होता जा रहा है। तो आप ये देखिए सॉल्यूशन पे जो लास्ट आखिरी लाइन लिखी हुई है उसमें क्यू का मान माइनस वन है और पीएच है एट। अब हम देखते हैं एक और एग्जाम्पल जिसमें हम एमिनो ग्रुप को देखेंगे। एग्जाम्पल हमने लिया है यहाँ मिथाइल एमीन का, और क्योंकि हमने आपको पहले भी बता दिया था कि हम पीके वैल्यूज़ को स्टडी कर रहे हैं, तो यानी एसिड हमको चाहिए तो एन एच टू ग्रुप तो बेसिक ग्रुप है, इसलिए उसका जो कॉन्जुगेट एसिड फॉर्म है वो एन एच थ्री प्लस है, यानी हम मिथाइल एमोनियम का स्टडी करेंगे और इसी का हम पीके वैल्यू निकाल सकते हैं। और अगर ऐसा मानते हैं कि C H three N H two वो प्रोटॉन दाता है, अगर इस तरह से हम अगर इसको इस नज़रिए से देखें तो इसका ये अगर प्रोटॉन दाता है, इसका आयनाइजेशन अगर होगा तो C H three N H होगा और नाइट्रोजन के ऊपर माइनस चार्ज आएगा, और साथ ही हम देख सकते हैं कि उसने प्रोटॉन रिलीज़ किया। लेकिन आप जो हमारे फिजियोलॉजिकल कंडीशंस लिविंग बीइंग्स के होते हैं, जैविक जो फिजियोलॉजिकल कंडीशंस होते हैं, उसमें किसी भी अमीनो एसिड के साइड चेन पे C H three N H minus नहीं होता और ये बहुत ज़्यादा बेसिक है और इस इस लेवल को जैविक कंडीशंस में प्राप्त नहीं किया जाता है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आइए देखते हैं फर्दर स्टडीज़। जैसे इसमें C H three N H three को एन एच थ्री प्लस को हमने लिया, ये एसिडिक यानी कॉन्जुगेट एसिड के रूप में ये परिवर्तित हो गया है, इसलिए हम इसका पी के ए वैल्यू हम ले सकते हैं, देख सकते हैं। तो इसका पी के ए वैल्यू है यहाँ पर टेन पॉइंट सिक्स। हमें एक चीज़ और याद रखनी है कि जब पीएच का मान पी के ए वैल्यू के एक पीएच के आसपास के रेंज में होता है, यानी यदि 10.6 है तो प्लस वन यानी 11.6, माइनस वन यानी 9.6, तो 9.6 से लेके 11.6 के पीएच के रेंज को बफर जोन कहा जाएगा। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए आइए देखते हैं कि मिथाइल एमीन जिसके कि पीके वैल्यू का का मान है 10.6, उसका विभिन्न पीएच में किस प्रकार के चार्जेस होते हैं। आइए देख लेते हैं दोबारा इस वाले रिएक्शन को हमने इक्विलिब्रियम को ऊपर रखा और अलग-अलग पीएच का इस तरह से हमने एक टेबल बनाया और देखते हैं कि किस पीएच पर कौन सा मॉलिक्यूलर फॉर्म जो है वो सॉल्यूशन में रहेगा और नेट चार्ज हमारा कितना होगा। तो अगर देखिए 10.6 इससे पहले कि हमने कार्बोक्सिलिक एसिड के केस में किया था, कुछ पीएच वैल्यूज़ लेंगे हम 10.6 से नीचे, कुछ 10.6 के आसपास और कुछ 10.6 से अधिक लेंगे। तो तीन प्रकार के कंडीशंस हम स्टडी करेंगे जिससे हमें अंदाज़ा हो जाएगा। तो आइए देखते हैं, सबसे पहला पीएच हम लेते हैं पीएच सेवन। पीएच सेवन का मान 10.6 से कम है, तो अगर, अगर ऐसी स्थिति है तो उसका मतलब सॉल्यूशन का पीएच कम है और जो पीके वैल्यू का मान ज़्यादा है मॉलिक्यूल का, तो पीके का वैल्यू जैसे ही ज़्यादा होगा वह प्रोटॉन लेगा, यानी जो सॉल्यूशन में जो एमिनो एसिड का मिथाइल एमोनियम फॉर्म है वो प्रोटॉन नहीं देगा, यानी यह फॉर्म रहेगा विलयन के अंदर और ये प्रोटॉन को ग्रहण करेगा विलयन से और एन एच थ्री प्लस के रूप में रहेगा। जब एन एच थ्री प्लस के रूप में रहेगा तो इसके ऊपर चार्ज है प्लस वन, तो कुल चार्ज जो होगा पी एच सेवन पे मिथाइल अमोनियम पे प्लस वन रहेगा। अब हम देखते हैं दूसरा कंडीशन जहाँ पर पी एच का मान बफर जोन में है, यानी पी के ए के लगभग पास है। अगर पी के ए के लगभग पास हुआ तो ऐसी स्थिति में आप देखें ये सिर्फ इन दोनों के बीच में जो है वो 10.6 और 10 का वैल्यू है, तो इन दोनों के बीच में 0.6 का अंतर है। तो ऐसी स्थिति में अधिक से अधिक मॉलिक्यूल, क्योंकि पी के ए का मान अभी भी 10 से ज़्यादा है, तो अधिक मॉलिक्यूल जो है C H three N H three plus यानी प्रोटॉन को एक्सेप्ट या ग्रहण करेंगे, और कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होंगे क्योंकि बफर जोन है, कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होंगे जो प्रोटॉन को विलयन में दान करेंगे या उसको डोनेट करेंगे, यानी प्रोटॉन को विलयन जो है एक्सेप्ट या ग्रहण करेगा एमिनो एसिड के एसिड के सॉरी बेस के मॉलिक्यूल से, यानी मिथाइल अमीन के मॉलिक्यूल से ग्रहण करेगा, जिसका कि कॉन्जुगेट एसिड का रूप हमने यहाँ पर स्टडी के लिए लिया हुआ है। ऐसी स्थिति में जो चार्ज है, देखिए कुछ मॉलिक्यूल्स जो हैं वो प्लस वन में होंगे और कुछ मॉलिक्यूल ज़ीरो में होंगे, तो एवरेज आउट जब हम करेंगे तो चार्ज का जो वैल्यू, नेट चार्ज का जो वैल्यू आएगा वो ज़ीरो और प्लस वन के बीच में होगा, यानी हर हालत में एक से कम इस अवस्था में नेट चार्ज का मान होगा। अब हम देखते हैं एक और पीएच जो जिसमें कि पीएच का मान है थर्टीन, पीएच का मान थर्टीन है तो उसका मतलब ये पीकेए वैल्यू से इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, तो यानी सॉल्यूशन प्रोटॉन को ग्रहण करेगा, यानी मॉलिक्यूल से प्रोटॉन सॉल्यूशन में जाएगा, यानी जो मॉलिक्यूल है वो प्रोटॉन दाता होगा। अगर ये प्रोटॉन दाता है तो ये रिएक्शन आगे की ओर बढ़ेगी और C H three N H two के रूप में रहेंगे और प्रोटॉन जो है वो निकल कर सॉल्यूशन में चला जाएगा। तो ऐसी स्थिति में आप देख सकते हैं कि जो चार्ज है इसके ऊपर मॉलिक्यूल के ऊपर वो है ज़ीरो। तो जब पीएच थर्टीन है तो नेट चार्ज है ज़ीरो। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे हमने पीएच को बढ़ाया, जैसे जैसे पीएच का मान हमने बढ़ाया, देखिए यहाँ से यहाँ पीएच का मान बढ़ रहा है और उसी तरह से पीएच का मान यहाँ जो नेट चार्ज है और पीएच के मान के बढ़ने के साथ साथ चार्ज जो है डिक्रीज हो रही है, यहाँ प्लस वन से यहाँ पर ज़ीरो में चार्ज आ गई है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हम अब करते हैं एमिनो एसिड के कुल चार्ज का विभिन्न पीएच में क्या हाल होता है वो हम देखते हैं। सबसे इजी एमिनो एसिड हमने लिया है एग्जाम्पल के लिए, वो लिया है हमने ग्लाइसिन, और ग्लाइसिन में दोनों समूह हैं, एक है एन एच टू ग्रुप है और सी ओ ओ एच ग्रुप ही है। हमने ग्लाइसिन का जो कॉन्जुगेट एसिड रूप होता है यानी एन एच थ्री प्लस वो वाला रूप हमने लिया है, आपको मालूम ही है, क्योंकि हम पी के ए वैल्यूज़ को देख रहे हैं तो इसलिए हमें इसका कॉन्जुगेट एसिड लेना पड़ रहा है ताकि हम कैलकुलेशन को सही ढंग से कर सकें। अब जो ग्लाइसिन है उसके पी के वैल्यू जो एमिनो ग्रुप के लिए है वो 9.6 और जो एस कार्बोक्सिलिक ग्रुप के लिए है वो है 2.3। देखिए दोनों में काफ़ी अंतर है। अब हम कुछ वैल्यूज़ लेंगे जो 2.3 से कम होंगे, एक वैल्यू लेंगे जो टू पॉइंट पी एच जो है 2.3 होगा, एक वैल्यू लेंगे जो 9.6 और 2.3 के बीच में होगा, और एक वैल्यू पीएच का ऐसा लेंगे जो पीएच सॉल्यूशन का पी 9.6 से अधिक होगा। तो हम लेंगे एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच वैल्यूज़ पीएच के लेंगे और देखेंगे उसके साथ साथ कि नेट चार्ज में क्या अंतर आ रहा है। तो पहला पीएच लेते हैं हम, से फॉर एग्जांपल पीएच वन। पीएच one का मान टू पॉइंट थ्री से कम है, तो टू पॉइंट और ये पीएच वन का मान जो है नाइन पॉइंट सिक्स से भी कम है, यानी इसमें जो दोनों पी के वैल्यूज़ हैं उनका मान अधिक है, यानी ये दोनों क्रियात्मक समूह जो है वो प्रोटॉन को ग्रहण करेंगे, यानी सॉल्यूशन प्रोटॉन देगा। और हम एक चीज़ और देखें कि पी एच वन पे जो विलयन है वो काफ़ी एसिडिक है, बहुत अधिक प्रोटॉन इसके अंदर है, तो पी के का मान अधिक है, प्रोटॉन वह ग्रहण करेगा, तो एन एच थ्री प्लस जो है वो एन एच थ्री के रूप थ्री प्लस के रूप में रहेगा, वो प्रोटॉन नहीं देगा। और सी ओ ओ एच भी जो है वो प्रोटॉन नहीं देगा, इसलिए सी ओ एच भी अपने रूप में रहेगा। तो अगर अगर ये स्थिति है तो हम देखते हैं कि चार्ज की स्थिति क्या है। चार्ज एन एच थ्री प्लस के लिए है प्लस वन और सी ओ ओ एच के ऊपर कोई आवेश नहीं है तो ज़ीरो, प्लस वन और ज़ीरो को हमने जोड़ा तो हमें मिलेगा प्लस वन। तो जब हम देख रहे हैं कि पी एच है वन तो ऐसी स्थिति में नेट चार्ज है प्लस वन। अब हम लेते हैं वो पीएच जो पी के जो निम्न मान है पी के का इन दोनों में से उसके बराबर लोअर वैल्यू के बराबर पीएच का मान लेते हैं। तो आप देखिए कि अगर लोअर वैल्यू के बराबर पीएच का मान है तो इस स्थिति में पी के ए का जो एन एच एमिनो ग्रुप का जो मान है वो ज़्यादा है, तो जिसका वैल्यू ज़्यादा है पी के ए का वह पी के और पी एच में से जिसकी वैल्यू ज़्यादा है वो प्रोटॉन ग्रहण करता है। तो एन एच थ्री प्लस जो है वो प्रोटॉन देगा नहीं, वो प्रोटॉन को ग्रहण करे हुए रहेगा, उसके ऊपर आएगा प्लस वन चार्ज। अब देखते हैं सी जो सी ओ एच ग्रुप है उसका क्या है, क्योंकि ये इसी पी एच और पी के का मान बराबर है तो 50 परसेंट जो मॉलिक्यूल्स होंगे उसके सी ओ ओ माइनस के रूप में रहेंगे और बाकी जो 50 परसेंट है वो सी ओ ओ एच के रूप में रहेंगे। जब वो सी ओ ओ माइनस के रूप में रहेंगे तो उनके ऊपर चार्ज होगा माइनस वन, जब सी ओ ओ एच के रूप में रहेंगे तब उसका चार्ज होगा ज़ीरो। तो इन दोनों का एवरेज हमको निकालना पड़ेगा, माइनस वन और ज़ीरो का हमने जोड़ा और उसका एवरेज निकाला और वो निकला है माइनस हाफ, और उसको इस तरह से टोटल चार्ज निकालने के लिए हमने इसको जोड़ा है जो एमिनो ग्रुप है उसके प्लस वन के साथ, तो टोटल हमारा यहाँ पर आएगा प्लस हाफ। आप देख सकते हैं कि हमने पीएच को इंक्रीज़ किया वन से लेके टू पॉइंट थ्री में और हम देख रहे हैं कि जो नेट चार्ज की वैल्यू है वो घट रही है वन से लेके प्लस हाफ तक। अब देखते हैं एक ऐसा पीएच वैल्यू जो 9.3 जो 9.6 जो पीके वैल्यू है एमिनो ग्रुप का और 2.3 जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप का है, इन दोनों के बीच की एक वैल्यू हमने ली है और वो वैल्यू है पीएच सेवन। पीएच सेवन में हम देखते हैं कि क्या है। पीएच सेवन का जो मान है वो 2.3 से अधिक है, तो उसका मतलब जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है वो अपना प्रोटॉन देगा, क्योंकि यहाँ इसके से इसकी अगर तुलना करें तो ये वैल्यू सेवन जो है वो अधिक है, इसलिए सॉल्यूशन कार्बोक्सिलिक ग्रुप से प्रोटॉन लेगा, यानी कार्बोक्सिलिक ग्रुप डीप्रोटोनेट होगा और वो सी ओ ओ माइनस के रूप में रहेगा, उसके ऊपर चार्ज होगा माइनस वन। अब हम देखते हैं 9.6 की तुलना में 7 का मान जो है कम है, यानी 9.6 अधिक है, तो यानी जो एमिनो ग्रुप है वो अपने प्रोटॉन को धारण किए हुए रहेगा, प्रोटॉन दान नहीं करेगा, सॉल्यूशन से प्रोटॉन एमिनो ग्रुप लेगा, यानी इस ऐसी स्थिति में एमिनो ग्रुप के ऊपर चार्ज होगा प्लस वन। इन दोनों को अगर हम जोड़ें, प्लस वन और माइनस वन को अगर हम जोड़ते हैं तो टोटल चार्ज आएगा ज़ीरो, यानी हम ये कह सकते हैं कि जब पी एच सेवन है तो चार्ज का मान है ज़ीरो और पी एच टू पॉइंट थ्री है तो चार्ज का मान है प्लस हाफ, और वन जब है तो उसका चार्ज का मान है वन। अब देखते हैं हम 9.6, 9.6, अ, पीएच अगर है वो पी के ए वैल्यू जो एमोनियो, अ, एमिनो ग्रुप का है उसके बराबर है। तो जब पी के और पीएच का, अ, मान, अ, पीएच और पी के का मान एक जैसे होता है, जैसे कि 2.3 में हमने यहाँ देखा था, तो ज-, अ, 50% मॉलिक्यूल्स जो है प्रोटॉन को ग्रहण करते हैं और 50% मॉलिक्यूल्स प्रोटॉन को दान करते हैं। तो एन ए, अ, 50% जो एमिनो ग्रुप होगा वो, अ, प्रोटॉन का दान करेगा और N H, two plus, N H two के रूप में रहेगा, और 50% जो, अ, मॉलिक्यूल्स हैं वो एन एच थ्री प्लस यानी प्रोटॉन को ग्रहण करेंगे। तो amino group, fifty percent N H two और fifty percent N H three के रूप में रहेंगे। जब वो एन एच टू के रूप में रहेंगे तब उनका चार्ज होगा ज़ीरो, जब एन एच थ्री, प्लस के रूप में रहेंगे तब उनका चार्ज होगा प्लस वन। तो इन दोनों का जब हम एवरेज करेंगे तो, अ, ये आ जाएगा, अ, प्लस हाफ। यहाँ पर हमने एवरेज किया। और जो कार्बोक्सिलेट, अ, ग्रुप, अ, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, एसिड ग्रुप है, उसका आवेश क्योंकि वो सी ओ ओ माइनस के रूप में है तो उसका आवेश है माइनस वन। तो माइनस वन को हमने इसके एवरेज के साथ जोड़ा और हमने, हमें मिला वैल्यू माइनस हाफ। तो हम देख सकते हैं कि जब पीएच हो जाएगा 9.6, ऐसे अवस्था में चार्ज है माइनस हाफ। अब हम एक वैल्यू लेंगे पीएच का जिसका मान जो है वो इन दोनों यानी 9.6 और 2.3 जो दोनों पी के वैल्यूज हैं उनसे अधिक है, वो है 13। हमने फॉर एग्जांपल लिया तो 13 अगर पीएच है तो इस पीएच का मान दोनों पी के वैल्यू से ज़्यादा है, तो दोनों जो, अ, ग्रुप्स हैं एमिनो ग्रुप, अ, और, अ, कार्बोक्सिलिक ग्रुप दोनों के दोनों अपने प्रोटॉन को सॉल्यूशन में देंगे। तो प्रोटॉन को जब सॉल्यूशन में देंगे तो N H three plus N H two में परिवर्तित हो जाएगा, इसके ऊपर आवेश होगा ज़ीरो, और सी ओ ओ एच ग्रुप जो है वो अपना प्रोटॉन देगा और सी ओ ओ माइनस में परिवर्तित हो जाएगा, उसका आवेश होगा माइनस वन। ऐसी स्थिति में आप देख सकते हैं अगर इन दोनों चार्जेस को जोड़ें तो टोटल चार्ज आएगा सॉल्यूशन, मॉलिक्यूल का माइनस वन। तो हम ये देख रहे हैं बहुत अच्छी तरह से कि जैसे जैसे हमने पीएच को इंक्रीज़ किया वैसे वैसे चार्ज का मान घटा। आप देख सकते हैं कि वन से लेकर थर्टीन तक, वन से लेकर थर्टीन तक हमने पीएच का मान को हमने यहाँ से इंक्रीज़ किया और आप देख सकते हैं जो चार्ज का मान, नेट चार्ज, सब चार्जेस को जोड़ के जो वैल्यू आती है वो नेट चार्ज कहलाती है, उसका जो मान है वो वन से लेके माइनस वन तक गिर गया, घट गया। मुझे उम्मीद है जो फंडामेंटल्स इस, अ, वीडियो में आपको समझाई गई है, इस लेक्चर में आपको बताया गया है, वह आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें हम देखेंगे आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट पे चार्ज का क्या हाल होता है और किस प्रकार से हम आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट को निकाल सकते हैं। डाई फंक्शनल जो दो फंक्शनल ग्रुप हैं यानी एन एच टू एक और सी ओ ओ एच ग्रुप ऐसे वाले मॉलिक्यूल का और कुछ ऐसे मॉलिक्यूल का, अ, जिसमें एक से दो से ज़्यादा एमिनो एसिड में दो से ज़्यादा क्रियात्मक समूह हो तो उनमें क्या स्थिति है वो भी हम इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में देखेंगे। So keep studying, keep safe during Covid times. Thank you for being with me.